Hello friends, welcome to my channel Pooja Patel. इस वीडियो में मैं समझाने की कोशिश करूंगी कि Artificial intelligence में दो टाइप के नॉलेज होते हैं, कि जो होता है पहला Declarative knowledge और दूसरा होता है प्रोसीजरल knowledge. तो वो एक्चुअली क्या होता है वो मैं समझाने की कोशिश करूंगी। तो अगर आप मेरे चैनल पर नया आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में जो बेल नोटिफिकेशन है उसको ऑन कर दीजिए। तो अभी हम वीडियो स्टार्ट करते हैं कि क्या होता है Declarative knowledge. Declarative knowledge वो एक डिस्क्रिप्टिव फॉर्म ऑफ नॉलेज होता है, मतलब कि हमें कोई डेटा, कोई थियोरी के लिए डिस्क्रिप्शन दिया गया है, डिटेल्स दी गई है, तो इसका हम डेफिनेशन कहेंगे कि वो क्या होती है। तो it is defined as a actual information stored in memory and known to be static. मतलब कि ये जो होती है थियोरीज वो पहले से ही स्टोर की गई होती है, उसको हम चेंजेस नहीं कर सकते। मतलब कि Declarative knowledge है वो पहले से ही हमारे पास डेटा दिया गया होता है और वो ही स्टोर किया गया होता है, उसको हम चेंज नहीं कर सकते। और यहाँ पे कहा गया है it is the part of knowledge which describes how things are. मतलब कि हमारे पास प्री रिक्विसाइट नॉलेज होता है जो हमें पता ही होना चाहिए, वो कहलाता है Declarative knowledge. मतलब सपोज कि हमें पहले से ही पता ही है कि सन है वो ईस्ट से आता है, मतलब कि हम sun rise in the east, ये जो सेंटेंस है हमारा वो एक थियोरी ऐसी है कि जिसको कोई चेंज नहीं कर सकता। वो एक ऐसा स्टेटिक नॉलेज है कि जो हम पहले से ही स्टोर करके रखते हैं, तो हम उसको कोई भी टाइम आए हम ये सेंटेंस को चेंज नहीं कर सकते। तो ये सेंटेंस कहलाता है Declarative knowledge का हिस्सा। और इसमें क्या होता है कि हमारे पास जो पहले से ही नॉलेज, हमको जो पहले से ही पता होता है वो हम यहाँ Declarative knowledge में स्टोर करवाते हैं। जो डेटा चेंजेस हो सकता हो उसको हम डिक्लेरेटिव स्टोरेज में नहीं रख सकते। फिर आता है प्रोसीजरल knowledge. उसमें क्या होता है कि हमें कोई टास्क परफॉर्म करना होता है तो वो हम कैसे परफॉर्म करेंगे, उसके स्टेप्स क्या क्या होंगे, वो होता है procedural knowledge. It is the knowledge of how to perform and और हाउ टू ऑपरेट। मतलब कि हमें कोई टास्क दिया गया है तो हम कैसे परफॉर्म करेंगे, उसके स्टेप बाय स्टेप हम कैसे आगे बढ़ेंगे, वो होता है प्रोसीजरल knowledge. इसमें आता है it deals with a process of performing some task. मतलब कि हमें कोई टास्क परफॉर्म कर रहे हैं तो वो उसके साथ डील करता है। जैसे कि हम एग्जांपल ले लें प्रोसेस ऑफ मेकिंग टी और process of making robot walk. मतलब कि हमने कोई रोबोट बनाया तो वो चलेगा कैसे, तो वो अगर रोबोट के हमने दो पैर लगाए हैं तो पहले पहला पैर आगे रखेगा, फिर दूसरा, फिर वापस से पहला पैर आगे रखेगा। ये जो हम प्रोसेस कर रहे हैं उसको कहेंगे प्रोसीजरल knowledge. इसमें ये भी लिख सकते हैं कि step by step sequence and how to perform only type of instruction. मतलब कि हमें पहले से इंस्ट्रक्शंस दी जाती है कि हमें ये, हमें ये काम करना है और इस इंस्ट्रक्शंस को हमें फॉलो करना है। तो ये आता है प्रोसीजरल knowledge के। Declarative knowledge का एग्जाम्पल हम ले सकते हैं sun is rise in the east and दूसरा smoking and cancer is positively related to each other. मतलब कि हम स्मोकिंग करेंगे तो कैंसर होगा, तो ये हमारा Declarative knowledge आता है और ये हमारा प्रोसीजरल knowledge. आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए और अगर आपको कोई डाउट हो तो मुझे comments section में नीचे पूछ सकते हैं। Thank you.